Sansani of India.
Bihar police की एस टी एफ के साथ एक जॉइंट ऑपरेशन में SPECIAL CELL दक्षिणी रेंज के ए सी पी अत्तर सिंह की सुपरविजन व दबंग इंस्पेक्टर शिवकुमार हून एवं इंस्पेक्टर पवन कुमार की एक टीम ने बिहार के मोस्ट वांटेड गैंगस्टर व बिहार के बाहुबली नेता रहे शहाबुद्दीन के खास शार्प शूटर जो कि चार अप्रैल दो हज़ार बाईस को अपने आठ दस साथियों के साथ बिहार के सिवान जिले के सदर थाना क्षेत्र में एम एल सी चुनाव के दौरान विरोधी खेमे और जनता दल यूनाइटेड के एम एल सी उम्मीदवार रईस खान के काफिले पर ए के सैंतालीस से दनादन फायरिंग करके फरार हो गया था, को दिल्ली के राजघाट के पास से दबोचने में बड़ी सफलता हासिल की है। मोस्ट वांटेड गैंगस्टर की पहचान सीवान, बिहार निवासी तैंतालीस वर्षीय आजाद अली के रूप में हुई है। गिरफ्तारी के दौरान पुलिस ने तीन जिंदा कारतूस के साथ ही पॉइंट तीन सौ पंद्रह बोर की एक सिंगल शॉट पिस्टल बरामद की है। आजाद अली हत्या, हत्या के प्रयास, डकैती, धमकी, फिरौती के लिए अपहरण, मारपीट समेत कई मामलों में फरार चल रहा था। बिहार पुलिस की एस टी एफ से SPECIAL CELL दक्षिणी रेंज के दबंग इंस्पेक्टर शिवकुमार हूण को पता चला कि बिहार में कई आपराधिक मामलों में वांटेड खतरनाक गैंगस्टर आजाद अली अप्रैल दो हज़ार बाईस में हुए बिहार के एम एल सी चुनाव के दौरान एम एल सी उम्मीदवार रईस खान के काफिले पर ए के सैंतालीस से दनादन फायरिंग करके दिल्ली एन सी आर में कहीं छिपा है। इंस्पेक्टर शिवकुमार ने सबसे पहले वांटेड गैंगस्टर आजाद अली की फोटो सोशल मीडिया के साथ साथ मुखबिरों के बीच फैला दी। गैंगस्टर इतना शातिर था कि बिहार में वारदात को अंजाम देने के तुरंत बाद अपने सभी पुराने मोबाइल नंबर बंद करके किसी और की I D पर नया नंबर लेकर दिल्ली एन सी आर में छुपकर रह रहा था। टीम ने आरोपी की पूरी फैमिली के साथ उसके दूर के रिश्तेदारों, दोस्तों आदि के मोबाइल नंबरों पर आने और जाने वाली सभी कॉलों को खंगाला ताकि कब कहां से किसी के पास आरोपी का फोन आ जाए और कोई क्लू मिल जाए। टीम आरोपी के सभी परिवार के सदस्यों के मोबाइल पर आने वाले हर नंबर को क्रॉस चेक करने लगी, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। लेकिन टीम ने जब आरोपी के परिवारजनों की व्हाट्सएप कॉल हिस्ट्री खंगाली तो बड़ी चौंकाने वाली बात सामने आई। आरोपी व्हाट्सएप कॉल से अपने परिवार के एक सदस्य के संपर्क में था। टीम ने व्हाट्सएप कॉल की लोकेशन व कॉल हिस्ट्री खंगाली तो पता चला कि कॉल दिल्ली से कोई करता है। इंस्पेक्टर शिवकुमार को समझते देर नहीं लगी कि दिल्ली से आने वाली व्हाट्सएप कॉल के पीछे कोई न कोई राज जरूर है। सारी निगरानी व छानबीन करने के बाद टीम को लगा क्यों न इस नंबर को टटोला जाए। टीम सस्पेक्ट नंबर पर आने और जाने वाली हर व्हाट्सएप कॉल की बातचीत को चुपचाप सुनने लगी। टीम की मेहनत रंग लाई। दिल्ली से व्हाट्सएप कॉल करने वाला कोई और नहीं, बिहार का मोस्ट वांटेड व फरार गैंगस्टर आजाद अली ही था। मोबाइल सर्विलांस से टीम को पता चला कि आरोपी आजाद अली अपनी गिरफ्तारी से बचने के लिए पिछले एक माह से दिल्ली एन सी आर में बार बार अपने ठिकाने बदल रहा था। फरारी काटते समय आरोपी के पास पैसा खत्म हो गया था। आरोपी ने खर्चे के लिए अपने परिवार के एक सदस्य को व्हाट्सएप कॉल की।
टीम को मोबाइल सर्विलांस से पता चला कि आजाद अली बीस मई दो हज़ार बाईस की रात ग्यारह से बारह के बीच रिंग रोड राजघाट के पास अपने किसी परिचित से खर्चे के लिए पैसे लेने आएगा। SPECIAL CELL दक्षिणी रेंज व बिहार पुलिस की एस टी एफ की जॉइंट टीम ने रिंग रोड राजघाट के पास अपना जाल बिछाया। रात लगभग ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट के आसपास एक सस्पेक्ट व्यक्ति राजघाट के आसपास घूमता दिखाई दिया, लेकिन पुलिस को देखकर सस्पेक्ट व्यक्ति ने भागने की कोशिश की। पुलिस टीम के सदस्यों ने उसे घेर लिया और अंत में कुछ देर हाथापाई के बाद सस्पेक्ट को दबोच लिया। गिरफ्तार सस्पेक्ट व्यक्ति की पहचान बिहार का मोस्ट वांटेड फरार गैंगस्टर निवासी गांव साकिन महुआल, थाना हुसैनगंज, सिवान बिहार निवासी तैंतालीस वर्षीय आजाद अली पुत्र किताबुद्दीन के रूप में हुई। तलाशी लेने पर तीन जिंदा कारतूस व एक तीन सौ पंद्रह बोर की सिंगल शॉट पिस्टल बरामद हुई। जांच में पुलिस को पता चला कि गैंगस्टर आजाद अली ने चार अप्रैल दो हज़ार बाईस को बिहार के बाहुबली नेता रहे शहाबुद्दीन के बेटे ओसामा और गैंगस्टर Aftab Alam व अन्यों के साथ मिलकर मोहम्मद रईस खान के काफिले पर हमला किया था। इन लोगों ने पचास से अधिक राउंड गोलियां चलाई थी। हमले में एक राहगीर की मौत हो गई थी, जबकि चार अन्य जख्मी हो गए थे। छानबीन के दौरान पुलिस को पता चला कि गैंगस्टर आजाद अली के खिलाफ हत्या, हत्या के प्रयास, लूटपाट, धमकी देने, फिरौती के लिए अपहरण और अवैध हथियार के आधा दर्जन मामले दर्ज हैं। आरोपी पूर्व बाहुबली सांसद शहाबुद्दीन का करीबी रहा है। अभी वह शहाबुद्दीन के बेटे ओसामा व गैंगस्टर Aftab Alam के साथ काम कर रहा है। आफ्ताब की सिवान में विरोधी गुट मोहम्मद रईस खान से प्रॉपर्टी पर कब्जों और वर्चस्व को लेकर लड़ाई चल रही है। अभी बिहार में हुए विधान परिषद के चुनाव के दौरान मोहम्मद रईस ने चुनाव लड़ा था, लेकिन वो हार गया। चुनाव वाले दिन वो अपने काफिले के साथ वापस अपने गांव लौट रहा था। इस बीच आजाद अली, Aftab Alam, ओसामा व अन्यों ने इनके काफिले पर ए के सैंतालीस पर ताबड़तोड़ गोलियां चला दी थी। घटना से सनसनी फैल गई थी। हमले में रईस के दो लोग जख्मी हुए थे, बाकी तीन राहगीरों को गोली लगी थी। बाद में एक राहगीर की इलाज के दौरान मौत हो गई थी। पुलिस ने कार्रवाई करते हुए लाइनर की भूमिका निभाने वाले तबरेज को उन्नीस अप्रैल को गिरफ्तार कर लिया था। उसके बाद से पुलिस आजाद खान की तलाश में लगी हुई थी। वारदात के बाद से आजाद अली फरार था। फिलहाल SPECIAL CELL दक्षिणी रेंज गैंगस्टर आजाद अली को मामले में आगे की कानूनी कार्रवाई के लिए बिहार पुलिस को सौंपने की तैयारी कर रही है। Sansani of India network.
Crime कहीं भी और क्रिमिनल किसी भी भेष में हो सकता है। रहें हर पल चौकस और साथ ही क्राइम की खबरों से अपडेट रहने के लिए sansani of India YouTube channel को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना न भूलें।
कड़ी नजर, खरी खबर, और सच दिखाने की हिम्मत, सच दिखाते हैं हम। sansani of india हिंदी साप्ताहिक न्यूज़पेपर हर रविवार आपके द्वार, जो आप तक पहुंचाता है क्राइम से जुड़ी सभी खबरें सिर्फ पांच रुपए में। कहीं डर तो कहीं दर्द, कहीं आत्महत्या तो कहीं हत्या, कहीं साजिश तो कहीं रंजिश। हर जुर्म का करेंगे पर्दाफाश। देखें हर रोज रात साढ़े दस बजे sansani of india. राष्ट्रीय राजधानी नई दिल्ली से प्रकाशित हिंदी दैनिक समाचार पत्र विजय न्यूज हर रोज आपको कराता है देश विदेश, खेल, कारोबार और आपके आसपास की घटनाओं से रूबरू मात्र दो रुपए में। विजय न्यूज की खबरें हिंदी में पढ़िए कहीं भी कभी भी। बस लॉग इन करें W W W dot Vijay news dot in.